दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे Student of the Year 2 फिल्म के बजट और Box Office Collection के बारे में और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से तो कुछ अंसुने फैक्ट से बारे में भी तो दोस्तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक जरूर देखिएगा Student of the Year 2 सन 2019 में आई एक रोमेंटिक स्पोर्ट ड्रामा फिल्म थी इस फिल्म टाइगर श्रॉप, तारा सुतरिया, अनन्या पांडे, आधित्य सिल, समीर सोनी, गुल पनाग, अविशेक बजाज, मनोच पावा, आईशा रजा मिजरा, राजेश कुमार, मांसी जोशी रोय, चे किया था, इसे प्रोडूस किया था, करन जोहर, हीरू यश जोहर, और अपूर्व महता ने, और इस फिल्म की काहनी अर्शत सयद में लिखी थी, इस फिल्म को कुल 3,जा 250 स्क्रिंस के साथ 10 मई, सन 2019 में रिलीस किया गया था, अगर बात कर ये बजट की, तो इस फिल्म का ब पहले हपते में 58 करोड का कलेक्शन किया था, अगर वलवेट कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 98 करोड का वलवेट कलेक्शन किया था, और फिल्म एवरेज साबित हुई थी, अगर बात करें इस फिल्म के IMDV रेटिंग की, तो इस फिल्म को 2.3 रेटिंग मिलें, और ये फिल्म सन 2019 की 24 वी हाईश्ट ग्रोस इन फिल्म रही थी वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म कले म्यूजिक विशाल शीखर ने दिये थे और इसके लिरिक्स अनवीता दद गुपतन और कुमार ने लिखे थे इस फिल्म कुल 6 गाने थे और इसके कुछ गाने अच्छे हिट रहे थे पर फिल्म का एक गाना दा जवानी सौंग ये गाना सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहा था वहीं बात करें अवार्ड्स की तो इस फिल्म के लिए अनन्या पांडे को बेस्ट डेब्यू एक्ट्रेस का फिल्म फियर अवार्ड अजीशी ने अवार्ड मिला था तो तारा सुतरिया को बेस्ट डेब्यू एक्ट्रेस का जीशी ने अवार्ड मिला था तो चल लिया एक फिल्म से जोड़े कुछ facts से बारे में जानते हैं नमबर 1 इस फिल्म में आलिया बट ने दा हुक अप सौंग में कैमियो किया था तो विल स्मीट ने दा जवानी सौंग में कैमियो किया था नमबर दो, सारा अली खान पहले इस फिल्म से अपना डेब्यू करने वाली थी लेकिन कुछ कारण से बाद में वे इस फिल्म से हड़ गई थी फिर उन्होंने अपना डेब्यू के दारनात फिल्म से किया था जो सन 2018 में रिलीज हुई थी नमबर तीन, इस फिल्म की कहानी कई हद तक सन 1992 में आई अमिर खान की फिल्म जो जीता वही सिकंदर से प्रिरित थी नमबर चार, इस फिल्म से अनन्या पांडे और तारव सुत्रिया दोनों ने बॉल्यूड में अपना डेब्यू किया था नमबर पांच, इस फिल्म की अनॉंसमेंट को अक्टूबर सन 2017 में किया गया था और ये फिल्म सितंबर सन 2018 में रिलीज होने वाली थी लेकिन कुछ कारण से ये फिल्म डीले हो गई थी और फिर अगले साल मई सन 2019 में रिलीज हुई थी नमबर 6 ये फिल्म टाइगर शॉप की धर्मा प्रोडेक्शन की साथ में पहली फिल्म थी तो दोस्तों आपको ये फिल्म कैसी लगी थी और अब इस फिल्म को पांच में से कितनी रेटिंग दें आचाओं कि हमें कमेंट करके जरूर बताइए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और से बॉक्स ओफिस के कलेक्शन और फैक्ट्स वाली वीडियो चाहते हो ता मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पहले लेकर ट्रेस करने आप भूले ता कि मारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके